आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं बजट 2024।
लगभग पंद्रह लाख इलेक्ट्रिक वाहन बिक चुके हैं।
जैसा कि आप लोगों को पता है कि आंगनबाड़ी सेविका सहायिकाओं ने जितने भी कार्य करता है उन्होंने धरना प्रदर्शन किया, धरना पर बैठे, इसके बाद जो है अपने मांगों को रखा। मैं आप लोगों को बताते चलूँ कि 4 अक्टूबर 2023 को दिल्ली में पूरे देश भर से आंगनबाड़ी सेविका और सहायिका पहुंची थी। वहां पर धरना प्रदर्शन करके सरकार से मानदेय और ग्रेजुएटी की मांग कर रही थी। ग्रेजुएटी और मानदेय को लेकर के आंगनबाड़ी कार्यकर्ता धरने पर थी। मुख्यमंत्री के नाम, प्रधानमंत्री के नाम, राष्ट्रपति महोदय के पास भी, बाल विकास मंत्री स्मृति ईरानी के पास भी लोगों ने लगातार पत्र भेजा, संगठनों के द्वारा भी लगातार पत्र भेजा गया।
दस वर्षों की साधना का विस्तार।
उसके बाद से जो है कि हमारे बिहार में आंगनबाड़ी सेविकाओं का चयन रद्द हुआ, उसके बाद से उनकी वापसी हुई और यह भी कहा गया कि जो है कि सभी आंगनबाड़ी सेविकाओं को सम्मानजनक मानदेय दी जाएगी।
हम सभी बचपन से गरीबी हटाओ के नारे सुनते आ रहे हैं। अब हम जीवन में पहली बार बड़े पैमाने पर गरीबी को दूर होने देख रहे हैं।
मगर इसके साथ साथ ही जो है कि कहीं कुछ भी नहीं हुआ, सम्मानजनक नाम पर जो है आंगनबाड़ी सेविकाओं के साथ धोखा हुआ।
नीति आयोग के अनुसार मेरी सरकार के एक दशक के कार्यकाल में करीब 25 करोड़ देशवासी गरीबी से बाहर निकले।
आप लोगों को भी पता था कि चुनावी वादे भी किए गए थे, चुनाव के दौरान वादे किए गए थे कि हमारी सरकार बनेगी तो हम इस तरह से करेंगे, हमारी सरकार बनेगी तो हम उस तरह से करेंगे।
यह नया विश्वास जगाने वाली बात है।
सरकारें आई गई, गिरी, अल्टी पलटी सब कुछ हुआ, लेकिन आंगनबाड़ी सेविकाओं की स्थिति जस की तस वैसी ही रही।
जो 25 करोड़ लोगों की गरीबी दूर हो सकती है तो उसकी भी गरीबी दूर हो सकती है।
आप लोगों को मैं बता दूं कि सुप्रीम कोर्ट के भी द्वारा आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के पक्ष में फैसला सुनाया गया था।
आज अर्थव्यवस्था के विभिन्न आयामों को देखें तो ये विश्वास बढ़ता है कि भारत सही दिशा में तथा सही निर्णय लेते हुए आगे बढ़ रही है।
उसके बावजूद भी जो है कि सुप्रीम कोर्ट ने साफ साफ शब्दों में कहा गया था कि सरकार को निर्देश भी दिया था कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ता का मानदेय वृद्धि हो, पेंशन ग्रेजुएटी भी लागू हो। इन्हीं सब बातों को जो है कि सभी आंगनबाड़ी सेविकाएं ध्यान में रखते हुए अब की पारी बजट में अपने केंद्र सरकार से इस बात की गुहार लगाती है, इस बात की रिक्वेस्ट करती है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले को कम से कम लागू किया जाए और हम आंगनबाड़ी सेविका सहायिकाओं को सम्मानजनक जो है कि मानदेय दिया जाए, क्योंकि जो आंगनबाड़ी सेविकाओं का वेतन है उसमें उत्तर प्रदेश, बिहार सरकार के द्वारा, गुजरात और अन्य कई ऐसे राज्य हैं जहां हाई कोर्ट के द्वारा यह सरकार को निर्देश दिया गया है कि आंगनबाड़ी वेतन को बढ़ाएं।
बीते दस वर्षों में हमने भारत को फ्रैजाइल फाइव से निकलकर टॉप फाइव इकोनॉमी में शामिल होते देखा। भारत का निर्यात करीब 450 बिलियन डॉलर से बढ़कर 775 बिलियन डॉलर से अधिक हो गया है। पहले की तुलना में एफडीआई द्विगुना हुआ है। खादी और ग्रामोद्योग के उत्पादों की बिक्री में चार गुना से अधिक की वृद्धि हुई है।
ठीक है, लोकसभा चुनाव आप लोगों को पता है कि सर पर है, ऐसे में बजट 2024 बीजेपी का सबसे आखिरी बजट होने वाला है।
आईपीआर फाइलिंग करने वाले की संख्या करीब सवा तीन करोड़ से बढ़कर लगभग सवा आठ करोड़ हो चुकी है।
चुनाव के मद्देनज़र रखते हुए भाजपा सरकार के द्वारा सभी आंगनबाड़ी बहनों को खास तोहफा मिल सकता है।
अब बढ़ोतरी दो गुना से भी कहीं अधिक है।
हम सभी यही जो है कि प्रार्थना करते हैं, हम सब यही दुआ करते हैं कि अब की पारी बजट सत्र 1 फरवरी 2024 से शुरू हो रहा है और इसमें कम से कम आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को इस बजट में बहुत बड़ी खुशखबरी मिले।
एक दशक पहले देश में केवल कुछ सौ स्टार्टअप थे जो आज बढ़कर एक लाख से अधिक हो गए। साल में चौरानबे हजार कंपनियां रजिस्टर हुई थी।
तो आप लोगों को इस बजट सत्र में हम लोगों को क्या मिला और क्या नहीं मिला, इन सभी बातों की जानकारी आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ मेरे चैनल पर मिलेगी।
पिछले वर्ष ये संख्या एक लाख साठ हजार तक पहुंच चुकी है। दिसंबर 2017।
इसलिए आप लोगों को बस चैनल सब्सक्राइब करके रखना है, वीडियो को लाइक करना है और इसे आंगनबाड़ी के अन्य व्हाट्सएप ग्रुप में ज़रूर शेयर करना है।
98 लाख से लोग जीएसटी देते थे। आज इनकी संख्या एक करोड़ चालीस लाख है।
इस वीडियो को इतना ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है ताकि सभी के पास पहुँचे और जो है सरकारों तक भी यह वीडियो जाए और उन्हें लगे कि हाँ, इस पूरे भारत में आंगनबाड़ी सेविकाएं भी हैं जो ज़मीनी स्तर पर नींव बन कर के, ढाल बन कर के काम करती हैं।
2014 से 10 वर्षों में लगभग 13 करोड़ वाहन बिके थे। पिछले 10 वर्षों में देशवासियों ने 21 करोड़ से अधिक वाहन खरीदे हैं।
हम आंगनबाड़ी सेविकाएं जो है कि एक बच्चे के गर्भावस्था में जब वो अपने माँ के रहता है उस समय से लेकर के उसके मृत्यु तक की सारी काम हम आंगनबाड़ी सेविकाएं करते हैं।
2014-15 में लगभग 2000 इलेक्ट्रिक वाहन बिके थे, जो कि 2023-24 में दिसंबर माह तक ही लगभग 15 लाख इलेक्ट्रिक वाहन बिक चुके हैं।
इस बात की जानकारी सरकार को भी होना चाहिए। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक।